Hello everyone, my name is Shubham Singhaniya and I am your mentor for UGC NET, Paper 1, Paper 2 Commerce and Management. So I hope कि आपकी तयारी बहुत अच्छे से चल दे होगी for UGC NET December 2019 attempt. Still हमारे कुछ students हैं, हमारे कुछ viewers हैं जिनके हमें regularly queries आ रही थी कि due to some personal reasons में भी कुछ job करने की वैसे या फिर कुछ जो students हमारे M.Com pursue कर रहे हैं वो अपने M.Com के exams की वैसे या फिर M.Com की classes की वैसे UGC NET की preparation ठीक से नहीं कर पाए हैं and they wanted us कि हम 30 दिन की एक strategy लेके आएं जिसमें हम उन्हें बताएं कि आप वो किस तरह UGC NET की preparation कर सकते हैं आज मैं आपके सामने आया हूँ एक 30-day plan लेके 30-day strategy लेके जिसमें मैं बताऊँगा कि किस तरीके से आपको तयारी करनी है और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि हमने 30-day crash course निकाला है जिसके अंदर हम paper 1 की तयारी 10-day में कराने वाले हैं and paper 2 commerce and management की तयारी 20-day में कराने वाले हैं इस 30-day plan के अंदर हम आपकी पूरी तयारी कराएंगे ताकि आप 30-day के अंदर UGC NET exam को crack कर पाएं इससे पहले अगर आपने हमारे चानल को subscribe ने किया है तो उपर दिये गए i-link पे click करके आप हमारे चानल को subscribe कर सकते हैं ताकि आपको सारी recent updates मिलती रहें तो यहाँ पर point यह है students की सबसे पहले आपको ये believe करना बहुत ज़रूरी है कि आप 30 days में UGC NET exam crack कर पाएंगे तो सबसे important यह है कि आप एक believe रखें अपने अंडर कि आप UGC NET exam crack कर पाएंगे और दूसरा सिर्फ belief important नहीं है साथ में ये भी important है कि आपके अंदर एक confidence हो कि हम कर सकते हैं until आपके अंदर confidence and belief है आप UGC NET exam को crack नहीं कर पाएंगे जो हो गया उसके बारे में जादा मत सोचिए अब सिफ़ एक belief and confidence रखी अपने उपर कि आप 30 दिन में UGC NET crack कर पाएंगे तभी ये वीडियो आपके लिए helpful होने वाला है और तभी जो मैं strategy बताने वाला हूँ वो आप properly use करके अपनी तयारी अच्छे से कर पाएंगे तो पहले मैं थोड़ा सा आपको अपने crash course के बारे में बता देता हूँ तो हमने जो crash course शुरू किया है उसके अंदर हमारा plan ये है कि हम 10 days के अंदर paper 1 को complete करेंगे और 20 days के अंदर paper 2 commerce and management की तयारी करवाएंगे तो यहाँ सबसे important aspect यह है कि आपको इस crash course में के अंदर क्या-क्या मिलेगा तो एक बार वो discuss कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको 370 plus videos मिलने वाली हैं जो properly आप देख सकते हैं और उसमें concept clarity ले सकते हैं अगें आपको downloadable PDFs मिलेंगी जो आप download करके print कर सकते हैं और उनसे अपनी तयारी कर सकते हैं अगें हमने unlimited mocks बनाए हैं जिनका level UGC net exam से थोड़ा सा better है थोड़ा सा difficult है ताकि आपकी अच्छे से अच्छी तयारी हो सके and fourth हमने live doubt session के लिए एक telegram group भी बना रखा है जो आप तुरन जॉइन कर लेंगे जैसे आप हमारे crash course को purchase करते हैं और उस पर आप 24-7 अपनी queries and doubts हमसे पूछ सकते हैं तो ये चार चीज़े आपको provide करी जाएंगी अब एक बार crash course की pricing के बारे में तो दो हमारा जो original course है वो रुपीस 2000 का है बट सिंस अभी हमने 40% discount offer किया हुआ है on the occasion of Diwali तो इसलिए अभी जो आप हमारा paper 1 का course purchase कर सकते हैं 10 days crash course वो सिर्फ रुपीस 1200 में आपको available कराया जाएगा इसी 1200 के अंदर आपको ये 4 चीज़े provide करे जाएंगी that is videos, downloadable pds, unlimited mocks and light out sessions so अब बिना time waste करते हैं पहले देखते हैं कि क्या strategy हमें use करनी है for our 10 days course in order to crack paper 1 so जैसे कि आपको already पता है कि जो हमारा 10 day जो paper 1 का course है वो 10 topics में divided है तो यहाँ पे हमने आपके लिए strategy बनाई है वो per day एक topic cover करने की strategy बनाई है जिसके अंदर हमने किया क्या है कि आपको सारे के सारे जो pds हैं हमारे topics के paper 1 के वो सारे के सारे download करने है उन्हें print करा के पढ़ाई करनी है उससे और साथी साथ कुछ important topics की हमने video identify करी भी है जो आप जरूर देखें अगर आप वो videos देखेंगे तो आपको concepts बहुत अच्छे से clear हो जाएंगे और इसके बाद जब आपने PDF को पढ़ लिया है वीडियो को देखकर अपने concept की clarity ले लिये तो हमने उसके अंदर काफी सारे MCQ questions प्रोवाइड करा हैं जो हर topic के अंदर approximately 100 plus MCQ questions available है आप जैसे ही उन concepts की clarity ले लें PDF और वीडियो से आप वो 100 MCQ questions same day practice करें target बना के ताकि आप हर दिन एक particular topic को cover करते रहें और साथ ही अगर उसके बीच में अगर आपको कोई भी doubt आता है तो आप उस question को हमसे telegram group पे contact करके हमसे पूछ सकते हैं और हम आपको उसे समझा देंगे या फिर आपकी कोई और query है उसे solve कर देंगे तो मैंने तीन parts में आपको चीजे बताई है first कि आपको वीडियो देखनी है जो मैं अभी बताने वाला हूँ important topics की second आपको सारी की सारी PDF को एक बार go through करना है and third जो hundred plus mcq questions उस पर टॉपिक के provide कराए गए है वो भी आपको semi day लगाना है so यहाँ पे मैं आपको कुछ important topics बताता जाऊंगा so पहले बात करते हैं day one पे so day one पे आपको teaching aptitude से शुरुआत करनी है और teaching aptitude जो की बहुत important topic है इसलिए इसके अंदर कुछ मैंने topics identify कर ली है आईए देखते हैं उसे for example meaning of teaching definition and models of teaching यह बहुत important topic है तो इसको आप जरूर देखें video के form में next objectives, aim, quality of good teacher and students again इस topic की video separately available है हमारे crash course में तो अगर आप इसे देखेंगे तो उसमें proper जो भी characteristics जरूरी है teacher और students को उसकी आपको clarity आ जाएगी next features, levels and different variables तो काफी सारे variables हैं काफी सारे elements हैं जो teaching को improve करते हैं teaching effectiveness को improve करते हैं तो उनको भी हमने इस पटलर वीडियो में cover किया हुआ है next important video जो आप देख सकते हैं वो है methods of teaching की different types of methods के start की methodology एक teacher use करता है different teaching aids use करता है इन सारे topics को हमने इस पटलर वीडियो में cover किया है तो आप इस वीडियो को भी देखें next teaching support system learners characteristics जिसमें हम learners outcome के बार में बात करते हैं क्या learner की characteristic होनी चाहिए in order to grab the maximum things from a teacher ये सारे aspects इस पटलर वीडियो में covered हैं next video जो आपको cover करनी है वो है evaluation system तो since evaluation system से काफी जाधा questions past year में आ रहे हैं that is pre and post evaluation techniques or systems and methodologies तो इन सारे चीजों को हमने इस पटलर वीडियो में cover किया है तो इस वीडियो को भी जरूर देखें आप last but not the least MOOCs that is massive open online courses SOIM प्रभा CBCS that is choice based credit system computer test innovation and evaluation यह हमारी last video में covered है so यह कुछ important videos है जो मैं suggest करूँगा कि आप देखें इसके साथ सारी PDFs पढ़ लीजे Teaching Aptitude की download करके and 100 MCQ questions यह आपका target होना चाहिए for your day 1 आगे चलते हैं day 2 पे again मैंने research aptitude के कुछ important topics identify किये हुए है that is meaning and philosophies of research different जो research philosophies है positiveism, realism, interpretivism यह सारी चीज़े इस पटलर वीडियो में समझाई गई है second features and objectives of research steps, research, designs and scaling research, design जैसे की कुछ हमने अपने पुरानी वीडियो में भी बात करी थी exploratory research, design, descriptive research, design जिनसे काफी जदधा questions आते हैं so इस topics को भी properly इस पटलर वीडियो में समझाया गया है next meaning of sampling, sampling importance, types of sampling जिसमें non probability as well as probability sampling techniques आती है so इसके काफी सारे element हैं और यह काफी जदा complex है तो इस वीडियो को भी आप देखना ना भूलें अगर आप इस एक वीडियो को देख लेंगे तो आपके concepts काफी जदा clear हो जाएंगे next बात करते हैं research ethics के बारे में कि क्या-क्या ethical चीजे elements हमें follow करने होते हैं जो हमारी research को बढ़ावा देते हैं और अगर हम उन्हें नहीं follow करते हैं unethical practices करते हैं तो हमें काफी जदा आपने research में problem हो सकती है आगे बात करते हैं differencing style के बारे में इसकी भी हमने separate video बनाई वीए क्योंकि काफी जदा questions आ रहे हैं इस पे for example आपने देखा हुआ कि APA style पे last time question आया था तो इसलिए हमने इसे cover कर लिया है और भी काफी सारी Chicago style and other styles को हमने यहाँ पे cover किया है last video में बात करूंगा application of ICT that is information and communication technology in research, post-positivism and thesis writing इन topics की भी एक separate video बना दी गई है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful होगी अब मेरे काफी सारा जो students है जो इस video को देख रहे हैं वो यह सोच रहे हैं कि क्या हम यह सारी videos को एक दिन के अंदर cover कर पाएंगे तो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि जो paper one की सारे topics identify किये हैं या जो videos में आपको देखने को बोल रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ तीन से चार गंटे की हैं इसका मतलब यह है कि तीन से चार गंटे के अंदर अगर आप PDFs रखके साथ में पढ़ रहे हैं तो यह बहुत ज़्यादा sufficient हो जाते हैं for your UGC net exam दिन में आपको 10 घंटे तो approximately target लेके चलना ही है या जादर मैं आपसे कहूं कि आपका target यह होना चाहिए कि आप सारे videos और concepts को clear कर लें और साथी साथ at least 100 MCQ questions जो हमने provide किये हैं उसको properly solve कर लें with proper explanations इन सारे questions के साथ साथ हमने explanations भी provide किये हैं जो एक unique feature है हमारे crash course का क्योंकि कई बार यह होता है कि students questions तो solve कर लेते हैं बट उन्हें उनकी explanation नहीं समझ में आती है तो उन्हें काफी ज़ाधा problem होती है बट इन सारे questions के proper explanations भी provide किये गए हैं आगे बढ़ते हैं day 3 पे day 3 पे जो topic आपको cover करना है वो है communication यह topic हमने हलका सा light रखाए day 3 पे because teaching and research थोड़े थोड़े typical topics हो गए थे तो इसके अंदर सारे pdf के साथ साथ जो आपको videos देखनी है वो मैंने identify कर ली है that is meaning, process of communication, characteristic so इससे कुछ basic question पूछे जाते हैं तो अगर आप इस video को देख लेते हैं तो आपके ये concepts clear हो जाएंगे आगे बात करते हैं formal and informal communication, advantages, barriers and seven C's of effective communication so barriers से काफी जाधा question आ रहा हैं जिसके अंदर semantic barrier, organizational barrier, personal barrier इससे related काफी questions पूछे गए हैं past years में so again इस proper video में examples के through हमने इस particular topic को भी cover कर लिया है आगे चलते हैं effective classroom communication, intra and intergroup communication and एक नय topic add हुआ है that is mass media and society जिससे काफी जाधा उमीद हैं कि इस बार exam में उस particular topic से question आ सकते हैं so again आप सिर्फ इतनी videos को देख लीजे सारे PDF को go through कर लीजे and 100 plus mcq question जो communication के provided है उसे same day पर date 3 पर solve कर लीजे ये आपके लिए काफी जाधा sufficient हो जाएगा आगे चलते हैं day 4 पर day 4 पर हमारी क्या strategy है topic के लिए that is ICT which is information and communication technology so यहाँ पर आपको क्या करना है students यहाँ पर आपको videos देखने की जौत नहीं है because जो maximum question इस topic से पूछे जाते हैं वो factual based question है तो क्योंकि यह factual based question है तो इसमें videos में time waste करने की जौत नहीं है इसलिए हमने आपको videos provide भी नहीं करी है तो आप इसमें सारी PDF को go through कर लीजे and 100 plus mcq questions प्राक्टिस कर लिए यह आपके लिए काफी ज़ादा sufficient हो जाएगा आगे चलते हैं बात करते हैं day 5 के लिए that is reading comprehension practice questions अब reading comprehension एक ऐसा topic है जो बहुत ही easy भी है और बहुत ही कम time में ज़ादा scoring करने वाला है तो इसके अंदर आपको कोई videos देखने की जौत नहीं है इसमें जितने भी हमने practice questions दिये है mock MCQ questions दिये है उसे आप properly practice कर लिजे उससे आपकी time की भी practice हो जाएगी और आपको यह भी idea लग जाएगा कि किस टाइप के questions आने वाले हैं exam आपने एक और topic easy topic cover कर लिया next बात करते हैं day 6 day 6 में हमें जो topic cover करना है वो है data interpretation अब data interpretation की खास बात क्या है students कि data interpretation में जो questions आ रहे हैं वो आजकल percentage and average इन दो topics पे ज़्यादा questions पूछे जाते हैं इस practice questions जो आपने provide किये हैं उसमें हमने ज़्यादा तो question percentage और average से रखे हैं ताकि आपको idea लग सके कि कि किस level के question किस type के question past years में आ रहे हैं और अगर आप इन practice questions को properly practice कर लेते हैं तो आप sufficiently prepared हो जाएंगे data interpretation के questions को attempt करने के लिए तो again सिर्फ practice questions प्राक्टिस करने हैं हमें data interpretation के अंदर बात करते हैं day 7 के बारे में ये जो topic है mathematical reasoning का ये काफी जादा हमारे students को difficult लगता है और इसी लिए ये एक ऐसा topic है जिसमें बहुत अदरा time waste करने की जौत नहीं है जिस type के past year में question आ रहे हैं उसी type के questions हमने अपने 100 plus practice questions में रखे हैं आप सिर्फ और सिर्फ उन 100 plus practice questions को properly back के solve करके चले जाएए आपको proper idea हो जाएगा आपकी sufficient तयारी हो जाएगी for paper 1 for this particular topic तो सिर्फ आपको इसके अंदर practice questions ही लगाने हैं day 8 के बारे में बात करें day 8 में जो topic हम cover करने वाले हैं वो है people and environment again people and environment से ज़्यादा topic पूछे जाते हैं वो fact based होते हैं जिनको हमने काफी ज़्यादा form में current interface के series के form में cover किया हुआ है अगर आपने हमारी current interface को वीडियो को नहीं देखा है तो उपर दिये गए i-link पे click करकर आप हमारी current interface वीडियो को देख सकते हैं वहां से भी आपकी current interface की अच्छी खासी तयारी हो जाएगी इसके सिवाए जो people environment के topics हैं वो pdf form में cover किये हुए हैं इसमें videos मैंने suggest नहीं करूँगा because वो आपका सिर्फ और सिर्फ time waste करेगा क्योंकि fact को आप properly pdf से ही पढ़ के cover कर सकते हैं और उसके बाद हमारे 100 plus mcq questions को solve कर दीजे वो आपके लिए sufficient हो जाएगा आगे बढ़ते हैं 9th day पर 9th day बहुती ज़्यादा crucial होने वाला है और game changer होने वाला है और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ because logical reasoning है कैसा topic है जिसमें काफी ज़्यादा नए topics add किये गए हैं तो अगर आप इन नए topics को properly conceptual clarity लेके चले जाएंगे तो मैं 100% guarantee देता हूँ कि आपके marks में बहुत ज़्यादा improvement होने वाली है और आप UGC net paper 1 में बहुत अच्छे marks score कर पाएंगे score कर पाएंगे तो यहाँ पे जो topics हमने cover किये हैं जिनकी important videos में आपको बताने वाला हूँ apart from PDFs and 100 MCQ questions वो ये हैं Indian logic तो जैसे आपने देखा हूँ कि past years में कुछ Indian logic से topic like अनुवाना, अर्था पटी इन से questions पूछे जा रहे हैं तो इन सारे terms को हमारे काफी ज़्यादा students नहीं समझ पाते हैं तो इस परकला video के अंदर इन terms को with examples हमने properly explain कर लिया है और इसके बाद जब भी आप questions लगाएंगे तो आप देखेंगे कि आप Indian logic के questions को बहुत आसानी से solve कर पाएंगे similarly जो other topics and different types of arguments हो गए categorical prepositions हो गए moods and figures हो गए इन से भी काफी एक से दो questions आते हैं again अगर आपने ये video ठीक से देख लिए concept clarity ले लिए है तो आप इस type के भी सारे questions solve कर पाएंगे next बात करता हूं मैं valid and invalid arguments square of opposition, square of opposition part 2, इन तीन videos के अंदर हमने square of opposition पे focus किया है because regular basis और मैं बता दी यहाँ पे कि जो video है वो बहुत ही simple and bilingual language में बनाई गई है ताकि जो English speaking students हैं वो भी देख सकें और जो Hindi speaking students हैं वो भी देख सकें बहुत ही simplistic approach में syllogism का topic समझाये गया है हमारी faculty दोरा ताकि आप बहुत आसानी से उसे समझ सकें और आप उसके बाद सारे जब भी questions लगाएंगे वो आप से बहुत आसानी से solve हो जाएंगे last topic जो हमने cover किया है वो है syllogism concessions rules and vend diagram तो syllogism के तो एक से दो questions आते ही आते हैं तो अगेन आपने अगर इन वीडियो को देख लिया है तो आप बहुत आसानी से practice questions लगाने के बाद UTC net sin में जो questions आएंगे उन्हें आप crack कर पाएंगे तो यह हमारा 9th देखा प्लान हो गया बात करता हूँ मैं 10th day के बारे में जिसमें हमें cover करना है higher education का topic so again higher education topic से काफी ज़्यादा current affairs question आ रहे है उसके लिए आप हमारी current affairs की series की video देख लिजे जिसमें हम July से लेकर October month के सारे current important current affairs को cover कर रहे है वो आपके लिए sufficient हो जाएगा इसके सिवाए जो दो important videos मैंने identify करिये आपके लिए apart from your pdf's and 100 mcq questions our draft education policy जो की बहुत important है decent का topic है and Aisha that is all India survey for higher education so इसकी भी report आशुकी है तो आप इस topic इन दोनो topics की video को हमारे crash course में देख सकते हैं इस type का आप approach रखते हैं keeping the belief in yourself and confidence with meeting the targets ये नहीं करना है कि आप एक दिन का दूसरे दिन compile करते रहे हैं same day जो आपको targets दिये गए that is your pdf's, your videos as well as 100 mcq questions अगर आप इस systematically से follow कर रहे हैं target wise चीजों को achieve कर रहे हैं आप बहुत आसानी से paper one की तयारी 10 दिन के अंदर कर पाएंगे आपने यहां पर देखा हुआ कि कुछ ऐसे topics हैं जिसमें videos नहीं हैं तो वो आपका time saver है वो आपके लिए एक breather का काम करेंगी आपको एक relaxation देंगी तो अगर कोई ऐसा difficult topic है जिसमें आपको date दिन लग गए तो कोई ऐसे भी topics होंगे वो आपको आदे दिन में cover हो जाएंगे आपको यह ध्यान रखना है कि आपको 10 दिन के अंदर यह जो भी strategy मैंने बताई है यह properly follow करनी है keeping the belief in yourself कि आप 10 दिन के अंदर paper one की तयारी कर सकते हैं अगर आप यह belief रखकर यह proper strategy यह follow करते हैं तो आप 10 दिन के अंदर paper one की बहुत अच्छी तयारी कर पाएंगे और मैं यहाँ पर दुबारा एक चीज़ पर focus करना चाता हूँ कि time matter नहीं करता है कि आप एक दिन में 10 गंटे पढ़ते हैं या 12 गंटे पढ़ते हैं बट आपको इस पूरे time duration के अंदर 30 days के अंदर proper concentrate करकर systematically concepts को clear करते हुए चीजों को समझना है और आगे बढ़ना है अगर आप बीच में casual हो जाएंगे अगर आप बीच में सिर्फ questions को लगा रहे हैं ध्यान से नहीं पढ़ने हैं concepts की clarity नहीं ले रहे हैं तो ये 30 days strategy आपके लिए useful नहीं होने वाली है बट अगर आप serious होके focus होके proper planning से पढ़ते हैं तो आप 30 days में ही UGC net को crack कर पाएंगे that's all for today thank you और इसके बाद भी अगर आपकी कोई query दे गई है तो आप हमें comment section में comment करके पूछ सकते हैं till then thank you and have a nice day